परम सनमानयो गुरु रूप गुरु खाल्चा सा संगत जी वाहगुरु जी का खाल्चा वाहगुरु जी की फते शीरी दर्वार सहब अम्रसर्दी परकर्मा दे पूरव कोने विच योगी राज बाल जती पगवान शीरी चन जीदा अते ओना दे उदासिन पेखदा परसिद अखाड़ा शीरी ब्रह्म उटा है अखाड़ा ब्रह्म उटा दे बानी शीरी निर्बान संतोग दास जी बड़े पजनीक तपस्वी परमत्यागी पवितर आचरनी ते करनी वळे महापुर्ष सन बाबा संतोग दास जी बाबा गुरिया साहब जी दे चेले सन बाबा जी दा तूना अबलू जिला बठंडा वेच्छ है बाबा गुरिया जी बाबा गुर्बक्ष सेंग जी दे चेले सन बाबा गुर्बक्ष जी बाबा नरैन दास जी दे चेले सन अते नरैन दास जी गुरु संगत साहब जी दे मुखी चेले सन गुरु संगत साहब जी उदासियां दियां छे बक्षिशां विच्चों एक मुखी बक्षिस सन निर्बान संतोगदा जीदा जनम मालवेदा सी आपने बाबा गुरिया जीतो गुर्मंतर लेया ते जिलाब ठंडा दे पेंड अबलू वेच बैठके पजन सिम्रन ते तब कीता साधना संपूरण होन तों बाद चुताली साल लगातार पारदे सारे तीर्थां दी यात्रा कीती ते आपने पंजाबतों चालके जगनात पूरी उडिसा समेत रामेश्वर, द्वार का ते बदरी नर्यान आदक 360 तीर्थां दा दर्शन ते इश्नान कीता सैंकड़े संतां सादुआं पंड़तां ते विदवाना नालवारता लाप ते गोश्टियां कीतियां हजारां लोकानू आप जीने साथ तरमदा उपदेश करके किर्तार्त कीता महेमा सवाई विखे निर्बान संतोगदास जी दोदी पिख्या लें रोजानना जान्दे हुंदे सा एक दन एक कारजा आके दोदी पिख्या लें अवाज दती ओस करों एक माई ने हाथ जोड के बेंती कीती के बाबा जी साड़ी गोदा वच्छा मार गया है ते गोउ सोग वे छोण दे कारण दोद नहीं दे रही एसलिए आज दोद लें खेमा बक्षो माई दे मुहों एह दरदिल्ली गाल सोण के निर्बान जी महरावे चागे आते हाथे वेच फड़ी सोटी वच्छे दे कानना लाके कैन लगे ओठ बई ओठ के अपनी मादा दोद जोंग क्यों अवेसला होयां पया है एना कैन दी देर सी के वच्छा उठ के खलो गया अते गवुदा दोद चुंगन लग पया माई दी खुशी दी कोई हाद ना रही चाहीं चाहीं बाल्टी फड़ के दोद चो के बड़े सतकार ते प्यार नार संत निर्बान जी नो दोद दी पिख्या दे के बोली महापुर्खो तुसी तान हो तुसी तान हो तो अडिया कमाईया तान है पर निर्बान जी माई नो जान्दी वारी एग अल कै गए के माई तेरा वच्छा मरया नहीं सी एमे मौज नाल प्या सी पुलेखे विचना रहें पर माई सब कुछ जान दी सी ओधी जवान शुक्राने वज़ों तान बाबा गुरिया सहाब निर्बान संतोगदाज जी महराज कही जा रही सी एकवारी पेंड महमा सरजा विखे सपूरा संग नंबरदार दे खांदान विचों एक भज़ुर्ग माई ने महमा स माई विखे बाबा गुरिया जी दे तो ने ते मथा टेकया ते पुतर दी दात ले बेंती किती बाबा गुरिया जी ने अंतर तयान होके फिर माई नो कहा माई तेरे कर्मा विच सत जनम पुतर नहीं हो सकदा माई बाबा जी दी गल सुन के निरास ना होई अते मथा टेक के अगां तो रपई अगे निर्बान संतोगदास जी तुनाताई बैठे सन माई ने ओना दे अगे चोड़ी जाके अड़ी के पुतर वक्षो निर्बान जी मेहरा विच आ गए ते कहा जा माई अगले साल तेरे कर हीरे वार का पुतर होवेगा ओ सौ सो शुपर करके मथा टेक के अपने पेंड़ा आ गई जिमें निर्बान जी ने कहा सी एन उसे समे बहुत सुन्दर बालक ने उस माई दे कर जनम लेा जदो बचा सवा महिनेदा हो गया ता फेरो हो उसनों मथाट कौन वास्ते सांता दे डेरे महिमा सवाई उस बच्चे नों लेके आई अते बाबा गुरिया जिनों मथाटे के कहन लगी सांत जी तुसी केंदे सी सात जनम बालक नहीं हो सकदा एक इत्थों आ गया बाबा इदे मुह सु बाबक ही निकल गया के एता कौडी है तुँ की रोडा पाया होया है जादो समाई ने देख्या के मुंडा कौडी बन गई है ता ओ उत्थों चटपट बाबा निर्बान संतोग दाजी वाल चली गई अते जाके मथा टेक के आखन लगी के तुसी ता केंदे सी मुंडा होवेगा पर एता कौडी है निर्बान जीने अंतर त्यान होके देख्या ते फिर कैन लगे माई हैता मुंडा ही पर होनतू एतों चली जा ते सानू गुरू चले नू आपो विच लड़ा ना के ते ए ना होवे के ना ही मुंडा रहे ते ना ही कुडी रहे एहे बचन सुनके माई मथा टेक के आपने कार मुंडा लेके चली गई जिते निर्बान संतोकदाश जी ने पेंड़ अबलू आके आसन लाया उस शपड लाके दान सिंग वाला पेंड़ दी जमीन सी ओथे आके ओना ने शिरुगुरू गरंस साब जी दा पाठवी कीता ते ओसे ही शपडतों जनानियां पानी दे कड़े पर नोदियां सन एक माई गोमा जदो पानी दा कड़ा पर नाई ता ओह निर्बान जी दे दर्शन करके बहुत परसान होई कड़ा राके बड़े सतकार नाड मथा टिक्या ते कारा आगई कारा के उसनों विचार आया के निर्बान जी वास्ते रोटी पका के ले जावा तेन-चार मूरता होरसान पंजा का आजम्या दी रोटी पकेगी फेर अपने पती जिसदा ना बाबा ने हाला सी उसनाल सला किती ते निर्बान जी अगे बेंती काराई के होण रोटी मैं पका लेओं दी हा जाद रोटी पाक गई ता दोवे जी पांचक बंद्यां दी रोटी खीर निर्बाना दे तूने ति लेके आगए ते ओथे जाके जदो तिन्ना जा पंजा मूरता दी बजाए ओथे चाली बजा शरीर बैठे सन ता बाबा निहाला जी देखके कब रागया के रोटी पंजा बंद्यां दी है पर खान वाले चाली बजा आदमी हन माई गोमावी फिकर विच सी अते बाबे निहाले दे मत्य ते त्रेली जही आ गई पर उद्रों अचानक निर्बान जी ने बाबे निहाले वल तक्या ते सेवक नो इस तरह डोल दे वे के कैन लगे पगता आ जी आया नू ले आ रोटी संकता उड़ी करें या हन आ अपने हथी सेवा कर एक है के निर्बान जी ने बाबे निहाले तो रोटी फाड ली पर बाबा निहाला सोच रहा सी के होन बनेगा की दो मिंट बाद जाद बाबे निहाले दिया सारिया सोचा खतम हो गईया तद निर्बाना ने एक जल्दी परी तुम भी देखे के हा के पगत जी संकता दे हाथ तो आओ बाबे दी हरानी दी कोई हाथ ना रही जदो सारी संकत दे हाथ तो आ चुका पर तुम भी उसे तरह ही पाणी दी परी रही एवे के उस दे अंदर तीरे जा गया देल खुशी नाल ना चुठिया उसनों यकीन हो गया के सांत करनी वाले हन मेरी रोटी थुड़न नी देनगे फिर की सी निर्बान जी परशादे बाबे नो देई जान ते बाबा संकत विजवर्ताई जावे सब संकता राज के खूब परसन हो या ते फिर निर्बान जी ने परशाद चकया ते बाकी रोटियां सब जी निर्बान जी ने हती बाबे निहाले नो देखे केहा लैप अगता तेरी रोटी आह तेरी कारवली गोमा ते आ तेरे काले कुते दी है जाओ खूब छकके परसन हो फिर दोहा जीया ने मथा टेके आ ते निर्बाना ने केहा मांगलो जो कुछ चाईदा है बाबे निहाले ने केहा किसे गल्दी कमी नहीं सौ मज़ा ते गोमा हन जमीन वगएरा सब कुछ है पर माई गोमा कैन लगी महराज एता सांगदा कुछ मांगदा नहीं सानू पुतर दी दात बक्षो अउलाद दी थोड़ है निर्बान जी सुनके हस्पए ते कैन लगे बाबे निहाले नू अउलाद दी थोड़ नहीं रहेगी इन्नी अउलाद होवेगी के ओना दे वसन जोगी था नहीं लबेगी महराज तो वर लेके दोमे जी अपने कार चले गए बारबाबे निहाले दे परवार दी एह हालत हो गई के आजकल एक हजार उस्दा परवार पंजाब तों बाहर कोई किते ते कोई किते वस्दा है कुझ अबलू वेच भी है ते एनी अउलाद है के दोदो कनान जमीन भी एक कार दे हिस्से नहीं हो दी जिते ए लीला रजी ओ शप्डदाना अजकल गूरू सर है ओ थे पहले चीडी सी दस्वे पाशा भी एथे एक रात रहे सन ओना दावी अस्थान बने होया है इस दे कोड़वार ही निर्बान संतोगदास जी दी याद विच एक समाध तूना बने होया है इस दो थोड़ी विच दे एक सता बोक्यां ते सता अउड़वाण वाड़ा हो है जो ओना दी इतिहासक यादगार है एक हो पिंड अबलू ते कोड़ लीदा संजा है महराजा रंजी सिंग जी दे पिता ते पितामा ते संतान अखाडा ब्रंबुटा दे सेवक सन महराजा रंजी सिंग जी दे दादा सरदार चड़त सिंग पजार पे रोजाना लंगर वास्ते पेटा कर दे सन महराजा रंजी सिंग जी दे पिता सरदार महा सिंग जी ने वी इस सेवा नो जारी रख्या आखाडा ब्रह्म बुटा दे पुराने हस्त लिखत ग्रंथा विच लिखया है के महराजा रंजी सिंगता जनम निर्बान संतोख संग जीदे वार्नाल होया सी एकवारी सरदार महा सिंग जी आपनी राणी राजकौर समेथ निर्बान संतोगदास जी दे दर्शन कारनाय ते प्राथना किती किरपा करके सानू आपने तुने दी बर्कत पुतर बक्षो जिस विले इह मांग किती उस वकत राणी राजकौर ने अद्दा को अंड़कड्या होया सी निर्बान जी ने फुरमाया आप दे पिता सरदार चड़त सिंग ते तुसाने लंगर दी अतोट सेवा किती है इसलिए प्रमात्मा तानू पुतर बक्षेगा पर क्योंकि राजकौ और ने सानू सादू ते पिता समान करके नहीं समझया ते काणा को अंड़कड्या है इसलिए तो अड़ा पुतर काणा होवेगा सरदार महा सिंग ने कहा महराज इको वकत वेच वर ते नाल ही स्राब दे रहे हो ओना दी गल सुनके निर्बान जी ने कहा जो बजन हो गया है वो ता कैम रहेगा पर तो अड़ा काणा पुतर इना ते जस्वी ते परतापी होवेगा के कोई भी मा उस वर का तेज परताप वड़ा काणा पुतर दुनिया वेच नहीं जम्मेगी सोसा संगजी इस परकार महराजा रंजी सिंग दा सारा खांदान इस अखाड़े दा सेवक बन गया एह अखाड़ा ब्रम बुटा शीरी दर्बार सहब दे बिलकुल नाल लगदा है जो लंगर वाले स्थान दे बिलकुल पास है संगता इना दे स्थान दे जाके मथा टेक दिया हन अते बाबा शिरी चन जी अते निर्बान संतोगदा जी दियां खुशियां पराप्त कर दिया हन वाह गुरु जी का खालसा वाह गुरु जी की फते